Hi friends! मैं हूं खुशी और मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ friends कि अगर आपके mobile में जो gallery होती है, albums होती है friends अगर उसमें आपको कोई भी फोटो नहीं दिख रहा है friends कोई भी फोटोस है जो show नहीं हो रहे हैं आपको इस problem को solve कैसे करें? आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और शियर करें तो चलिए friends वीडियो को start करते हैं आपको अपने mobile की setting में आ जाना है friends उसके बाद है friends आपको आपकी mobile में app manager या फिर apps याüz पिर application name से एक option show होगा उस पी आपको click कर देना है आपके mobile में वो जिस भी name से उस पिर आपको click कर देना है मैरे mobile में app manager name से इस पे मैं click कर देती हूं इस पे क्लिक करने के बादे friends आप को क्या करना है यहां पर आपके mobile में जितने भी application होगी वो सारी यहां पर आपको show हो जाएगी इसलquito ही आपको albums पे click कर देना है albums पे click करने के बादे friends यहां पर आपको storage का option मिल जाएगा storage वाली option पे click कर देना है अब storage वाली option पे click करने के बाद friends यहाँ पर आपको clear catch का option मिलता है clear catch पे click कर लेना है and उसके बाद आपको यहाँ पर clear data का option मिलता है clear data भी click कर देना है इतना करने के बाद है friends आपको क्या करना है आपके mobile में जो भी problem हो रही थी आपको gallery पर जो भी photo show नहीं हो रहे थे अब आपको file manager open कर लेना है file manager या फिर आपको albums कुछ भी आपको open कर लेना है उसकी बाद यहां से आपको pictures का option मिल जाता है videos का music का यहां पर आपको all option मिल जाते हैं इस पर click करोगे यहां से आपको जितने भी photo's है pictures वो आपकी show होने लगे जो problem हो रही थी वो fix हो जाएगी तो इस तरह के से आप भी अगर आपको mobile gallery में आपको कोई भी photo show नहीं हो रहे हैं तो इस तरह के से इस problem को solve कर सकते हैं अगर आपको यह video पसंद आई है तो please video को जरूर लाइक करें channel को subscribe करें thank you for watching in this video